Welcome friends Self Adhyan पर। आज के टैली टीडीएल क्लासेस के अंदर हम लेजर्स को इंपोर्ट करना तो ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं कि कैसे हम टैक्सेस लेजर्स या किसी तरीके के अदर ग्रुप से रिलेटेड लेजर्स को अगर एक्सेल से टैली में इंपोर्ट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, वो टीडीएल हमने पिछले वीडियो में देखा था। और आज की वीडियो में हम आइटम को एक्सेल से टैली के अंदर इंपोर्ट करना देखेंगे। तो ये आप नाइन्थ नंबर की जो टीडीएल है वो आप डाउनलोड कर लेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में 100 प्लस टीडीएल्स का कलेक्शंस है, उसमें नंबर नाइन्थ पर हमारी टीडीएल है जिसमें हम इंपोर्ट आइटम करना देखेंगे। उसको हम डाउनलोड करने के बाद यहाँ से जिप फोल्डर को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। एक्सट्रैक्ट करने पर यहाँ हमें उस फोल्डर्स में एक एक्सेल फाइल दिखेगी और एक हमारी टीडीएल फाइल दिखेगी। एक्सेल फाइल में आप अपने जो भी आइटम्स हैं उनका जो भी नाम है वो पहले कॉलम में रख सकते हैं। अगर आप ग्रुप वाइज मेंटेन करते हैं तो उसका ग्रुप आप बी कॉलम में मेंटेन कर सकते हैं। यूनिट आप सी कॉलम में डालेंगे, उसके एचएसएन कोड डिस्क्रिप्शंस, इस तरीके से आप उन सभी के जो भी टैक्स रेट है वो सभी इसी यूज़ को फॉलो करते हुए जैसे जैसे आपको इस कॉलम्स के अंदर दिखाई दे रहा है उस तरीके से आप अपने डेटा को अरेंज करेंगे और फाइल को सेव कर देंगे। एग्जाम्पल के लिए हमें यही आइटम्स को अपनी टैली में इंपोर्ट कराना है, तो हमने दोनों फाइलों को कॉपी कर लिया है और डी ड्राइव में जाकर हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अब हम चलते हैं अपने टैली फाइल में। टैली फाइल में टीडीएल को लोड करने के लिए F1 जब हम प्रेस करेंगे, वहाँ से टीडीएल पे क्लिक करने के बाद F4 की प्रेस करते ही हमारी जो भी लोकेशन है जहाँ पर हमारी टीडीएल पड़ी हुई है उस टीडीएल को हम यहाँ पर ऐड कराएंगे। तो जैसे हमें यहाँ पर आइटम से रिलेटेड टीडीएल लिस्ट का यहाँ पर इंपोर्ट आइटम डॉट टी ये हमारी टीडीएल है, ये हमने यहाँ पर लोड कर ली है। और इंपोर्ट स्टॉक आइटम हमें सबसे लास्ट में क्विट के ऊपर दिखने लगा है। जैसे ही हम इस पर एंटर करेंगे हमारा जो फाइल का नाम था वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर शो हो रहा है, या आपकी जो भी फाइल का नाम है वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। और आपको जो कंटेंट्स अरेंज करने हैं उसी के अकॉर्डिंग करने हैं जो मैंने आपको बताए थे। शीट वन पे आपका डाटा है या शीट टू पर है वो आप एंटर प्रेस करेंगे एंड then यहाँ पर हमारा ये डाटा इंपोर्ट हो चुका है। तो आप देखेंगे ऑल्टर के अंदर जब हम आइटम्स पे जाएंगे तो ये सारे आइटम्स यहाँ पर आ चुके हैं। तो आइटम्स आ चुके हैं, कैटेगरी हमने कुछ डाली नहीं थी, ग्रुप्स हमारा आ चुका है, यूनिट्स हमारे आ चुके हैं। ऑलरेडी अगर हम चेक करें कि क्या इनके टैक्सेस अमाउंट्स भी उठ के आए हैं तो यस, इनके टैक्सेस अमाउंट, डिस्क्रिप्शन, ये सभी चीज़ें भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली सेव हो गई है। तो ये था हमारा एक टीडीएल जिससे हम आइटम्स को Excel से Tally Prime के अंदर इंपोर्ट करना सीख चुके हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टीडीएल के साथ।